हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है हमारे channel DXB electrical learning में। आज के इस टॉपिक में आप लोग को ये बताने वाला हूँ कि एक मोटर को तीन से चार जगह से कैसे कंट्रोल करेंगे। ये आपके जो बिल्डिंग है उसमें चार से पाँच फ्लोर है या तीन फ्लोर है या दो फ्लोर है, तो उस फ्लोर से अलग अलग फ्लोर से आप एक ही मोटर को कैसे On Off कर सकते हैं, आज इस वीडियो में इसी के बारे में बताने वाला हूं। तो अगर हमारा वीडियो अच्छा लगेगा तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले यहाँ पे एक तस्वीर में देख रहे हैं, यहाँ पे तीन फ्लोर का एक बिल्डिंग है, चार फ्लोर का बिल्डिंग है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं अगर डिफरेंट डिफरेंट प्लेस से एक मोटर को चलाना है तो उसको हम कैसे चलाएंगे, आज इसी के बारे में बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो सबसे पहले हमको इस तरह से एक स्विच लगाना होगा, ठीक है ना। डिफरेंट डिफरेंट प्लेस पे जहाँ से कंट्रोल करना है इस तरह से स्विच लगाना होगा। उसके बाद स्विच लगाने से सबसे पहले हमको क्या करना है, जैसे कि ऊपर वाला फ्लोर है, ऊपर वाले फ्लोर से हम इस मोटर को कंट्रोल करेंगे तो यहाँ पे एक ऊपर वाले फ्लोर पे एक स्विच लगा देंगे। उसके बाद जो उसके नीचे वाला जो सेंटर वाला फ्लोर है वहाँ से एक स्विच लगाएंगे और उसके बाद जो ग्राउंड फ्लोर है हम ग्राउंड फ्लोर पर स्विच लगाएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि हम जहाँ जहाँ से मोटर को On Off करना चाहते हैं वहाँ वहाँ पे एक ऐसा वाला स्विच लगाना पड़ेगा। उसके बाद हमारा जो आता है इसके कंट्रोल वायरिंग के बारे में, इस मोटर को कंट्रोल वायरिंग कैसे करते हैं। तो सबसे पहले कंट्रोल वायरिंग करने के लिए सबसे पहले हमारे पास एक एक कॉन्टेक्टर का ज़रूरत पड़ता है, जो कि कुछ इस तरह से होता है, और उसके बाद ओवरलोड का ज़रूरत पड़ता है। ये जो नीचे वाला है वो ओवरलोड रिले है। उसके बाद हमारा एक मोटर का ज़रूरत पड़ता है, जैसे कि हम पानी मोटर के बारे में बता रहे हैं, ठीक है ना, जो थ्री फेस का जो पानी वाला मोटर है इसके बारे में बता रहे हैं। सिंगल फेस का भी कुछ ऐसे ही होता है, ठीक है। उसके बाद हमारा एक सिंगल फेस का ब्रेकर का ज़रूरत पड़ेगा, जो कि कंट्रोल वायरिंग में काम आएगा। उसके बाद हमारा जो है हमारा इस तरह से स्विचेस की ज़रूरत पड़ेंगे, जो कि आप अगले तस्वीर में देखे थे उस तरह से, ठीक है। यहाँ पे है जो रेड वाला है ये एनसी पुश बटन है, जो ग्रीन वाला है ये एनओ पुश बटन है, और जो ये जो ग्रीन वाला लाइट है, ये ग्रीन वाला लाइट को हम इसलिए लगा रहे हैं, अगर किसी भी फ्लोर से अगर कोई भी बंदा अगर मोटर को ऑन कर दिया है तो ये ग्रीन वाला लाइट डिटेक्ट करेगा हर एक फ्लोर पे। यानी तीन यहाँ पे स्विच जैसे हम तीन जगह से कंट्रोल करने वाले हैं इस मोटर से, इस मोटर को। तो सबसे पहले हम तीन जगह पे यहाँ पे एक ग्रीन वाला लाइट लगाएंगे। अगर ये मोटर चल रहा है उस सिचुएशन में हमारा ये तीनों लाइट ये जलता रहेगा। तो इसका मतलब, तो इससे पता ये चलेगा फ्लोर पे कि ये मोटर चल रहा है, इसको ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद जो हमारा आता है कंट्रोल वायरिंग के बारे में सबसे पहले हम देखते हैं। सबसे पहले जो ये एमसीबी होता है, एमसीबी का एक आउटपुट वायर निकालेंगे और आउटपुट वायर लाकर ओवरलोड का जो 95 नंबर जो टर्मिनल होता है, पंचानवे नंबर टर्मिनल होता है, उसमें हमें लाकर कनेक्ट कर देना है। और उसके बाद ओवरलोड का जो 96 नंबर जो टर्मिनल है उस टर्मिनल से एक वायर को निकालेंगे और जो एनसी बटन है, एनसी बटन का जो ऊपर वाला जो टर्मिनल है, यानी ऊपर वाला या कोई भी एक टर्मिनल में हमें ले जाकर एक कनेक्ट कर देना है कुछ इस तरह से। जो रेड जो रेड वाला आप स्विच देख रहे हैं उसको हमें सीरीज़ में कनेक्शन पहले कर देना है, कुछ इस तरह से सीरीज़ में कनेक्शन करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद हम यहाँ से वायर ले जाकर हम लास्ट वाले में कनेक्ट करेंगे और कनेक्ट करने के बाद हम कुछ इस तरह से कनेक्ट कर दिए। और उसके बाद हम इसी रेड वाले बटन से हम एक आउटपुट वायर को निकालेंगे और आउटपुट वायर को निकालने के बाद जो हमारा ये लास्ट वाला जो पुश बटन है, एनओ पुश बटन है, इसमें हम लाके कनेक्ट करेंगे। और उसके बाद हम पूरा को पैरेलल में कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देंगे, आपस में कुछ इस तरह से हम लूप कर देंगे, ठीक है ना। कुछ इस तरह से लूप करने के बाद हमें उसके बाद क्या करना है, इसी पुश बटन से हम एक वायर को ऐसा निकालेंगे, लास्ट वाला पुश बटन से हम फिर इसको आपस में नीचे की तरफ भी इस तरह से हम लूप कर देंगे। इसके मतलब ये हुआ, अगर हमारा ये पुश बटन आपस में सीरीज़ में कनेक्शन हो गया है, जो एनसी पुश बटन है, उसके बाद हम इसको ऊपर वाला जो टर्मिनल है एनओ पुश बटन का, हम इसको आपस में लूप कर दिए हैं। अब उसके बाद हम यहाँ पे कुछ इस तरह से हम इसको इस इसलिए लूप कर रहे हैं ताकि हम यहाँ से एक वायर निकाल कर कंडक्टर का जो ए वन जो टर्मिनल है उसमें हम दे सकें। अगर हम यहाँ पे जो आप नीचे में आप देख रहे हैं, यहाँ पे हम नीचे में कुछ इस तरह से न कनेक्ट करें तो यहाँ से हमें तीन वायर ले जाकर यहाँ पे कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है ना। जो कंडक्टर का ए वन जो टर्मिनल है इसमें हमें तीन वायर लेके जाना पड़ेगा। अगर हम कुछ इस तरह से अगर हम लूप कर देते हैं तो हमें एक ही वायर में काम चल जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद हम एक वायर को उठाएंगे और एक वायर को उठाने के बाद जो कंडक्टर का जो ए वन जो टर्मिनल है हमें उसमें ले जाके कनेक्ट कर देना है। और उसके बाद हमें क्या करना है, जो कंडक्टर का जो ए वन टर्मिनल है उसमें हमें ले जाकर एक वायर को कनेक्ट करके और यहाँ से एनओ जो बटन है हमारा, जो एन सी एनओ बटन है जो तेरह नंबर जो टर्मिनल है उसमें हमें ले जाकर कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देना है, ठीक है ना। उसके बाद हमें क्या करना है, आप यहाँ पे देख रहे हैं, उसके बाद हमें ये करना है, ये जो एनओ पुश बटन है यहाँ से हम एक वायर को ले जाएंगे और चौदह नंबर टर्मिनल में हमें ले जाके करना है। ये होल्डिंग ये होल्डिंग हो गया, ठीक है ना। उसके बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे जो कंडक्टर का एनसी जो एनसी टर्मिनल है, इक्कीस नंबर टर्मिनल है, हम इस इक्कीस नंबर टर्मिनल को हम एनओ टर्मिनल मान रहे हैं, ठीक है ना, इस ड्राइंग के अंदर, क्योंकि हमारे पास जो कंडक्टर है इसमें एक ही एनओ है और एक ही एनसी है, तो हम इस एनसी को हम एनओ मान रहे हैं। एनओ इसलिए मान रहे हैं ताकि हमारा जो ये लाइट है, इंडिकेटर है, ये ये आसानी से वर्क कर सके, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे एनसी देख रहे हैं ना, लेकिन हम इसको एनओ मान रहे हैं, ठीक है, आप भी एनओ मानिएगा, ठीक है। तो हम यहाँ से एक वायर को लाएंगे और जो ये ग्रीन वाला जो इंडिकेटर हमें लाकर इस तरह से कनेक्ट कर देना है, एक एक फेस आपस में लाकर इस तरह से लूप कर देना है। उसके बाद हमारा आता है न्यूट्रल के बारे में। हम न्यूट्रल भी लाकर हमें कुछ इस तरह से कंडक्टर का जो ए टू जो टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट करना है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, एक और न्यूट्रल को निकालेंगे और हमें इस इंडिकेटर में भी हमें इस तरह से लाकर कनेक्ट करना है। न्यूट्रल और फेस मिलने के बाद अभी ये इंडिकेटर वर्क करेगा, ठीक है ना। कुछ इस तरह से हमारा ये वीडियो लगभग कंप्लीट ही हो रहा है। अगर हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बाद हमारा आता है मोटर में कनेक्शन करने के लिए, तो हम मोटर में कनेक्शन कुछ इस तरह से भी लाके कर सकते हैं। तीन वायर होता है, आर वाई बी हमें मोटर में लाकर कुछ इस तरह से हमें कनेक्ट कर देना है। कुछ इस तरह से। अब हमारा जो ये कंडक्टर में होता है जो ऊपर का जो, उसमें हम लाकर तीन फेस इनकमिंग टर्मिनल में जो कंडक्टर का पावर हमें देना है, हमें इसमें पावर हम दे देंगे आर वाई बी, तो हमारा ये कंडक्टर बिल्कुल ये वर्क करने के लिए बिल्कुल ये रेडी है, ठीक है ना। अभी हम यहाँ से कहीं भी एक प्लेस से हम ऑन करेंगे तो हम इसको आसानी से कहीं भी एक प्लेस से ऑफ भी कर सकते हैं, ठीक है ना। कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। तो हमारा जो ये तीन इंडिकेटर, तीन इंडिकेटर ये डिटेक्ट करेगा कि हमारा ये मोटर चल रहा है, ठीक है ना। ये अगर मोटर चलेगा, मोटर चलता रहेगा तो हमारा ये तीनों प्लेस में, तीनों जगहों पे हमारा जो ये इंडिकेटर लगा हुआ है, जो ग्रीन वाला, ये इंडिकेट करेगा। तो हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसे वीडियो देखने के लिए। चलिए हम वीडियो को एंड करते हैं।